दोस्तों, चाइना में फैला कॉरना वाइरस दिन भर दिन खतरनाक होता जा रहा है। चाइना ही नहीं अब तो 28 से जादा देशों में ये अपने पाउं फैला चुका है। जब ऐसा कुछ होता है तो हर तरफ से उलजा देने वाली खबरे सामने आने लगती हैं। ऐसी उलजन भरे खबरे आ रही हैं चाइना से भी, जा हजारों में लाशों को जलाने वाली बात सामने आई है। सोशल मीडिया के साथ साथ कई मीडिया संस्थानों ने भी अंदेशा जताया है कि चाइना की वुहान समेथ कई शहरों से हजारों में लाशे जलाई जा रही हैं तो आज इनी सब चीजों का परदाफाश करेंगे आज की इस वीडियो में मैं बताऊंगी आपको कॉर्णा वाइरस की करेंट अपडेट्स क्या हजारों के तदाद में जल रहे हैं शव चाइना में क्यों फैल रही है इतनी सल्फर डायोकसाइड गास और वाइरल हो रही वुहान की एक सेटलाइट इमेज के पीछे का सच दोस्तों आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करें या ना करें पर इस वीडियो को प्लीज जादा से जादा शेयर करें ताकि लोगों तक Reliable और Trusted Information कोरोना वाइरस को लेकर पहुँच सके तो आप सब बने रहें मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक सबसे पहले बात कर लेते हैं कोरोना वाइरस के करेंट अपडेट्स को लेकर कोरोना वाइरस से मढने वालों का नंबर रुकने में ही नहीं आ रहा है सरकारी आंकडों के मताबिक अभी तक कोरोना वाइरस से 1860 से जादा लोगों की मौत हो चुकी है और 72,430 से जादा लोग इस टाइम इस वाइरस से इंफेक्टेड है एक बहुत ही दुखी खबर है कि वुहान के एक बड़े हॉस्पिटल के डारेक्टर की जाण कोरोना वाइरस से कल चली गई जिनकी उम्र 51 साल की थी चाइना इस टाइम महामारी से जूंज रहा है और मेडिकल फेकेलिटी के बीच ये 9th कैशुलिटी है सल्यूट है उन डॉक्टर्स को जो इस टाइम अपनी जिन्दगी की परवा किये बिना दिन रात इस वाइरस से लड़ रहे हैं तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि क्यों फैल रही है इतनी सल्फर डायोकसाइड गैस जिस सेटलाइट इमेज का सहारा लिया जा रहा है उस इमेज में गरबड है पहले ये देख लेते हैं कि इस इमेज में है क्या जिस ग्राफिक इमेज को सेटलाइट इमेज बताया जा रहा है वेर दरसल मैप के उपर सल्फर डायोकसाइड का एमिशन है इसे Intel नाम के एक Twitter handler ने tweet किया है इस image में बताया जा रहा है कि वुहान शहर के पास बहुत सारी sulfur dioxide gas निकल रही है वुहान चाइना का वो शहर है जहाँ पे coronavirus का संक्रमन्ट सबसे जादा है और sulfur dioxide यानि की शब जलने पे जो gas निकलती है उन में से एक gas है और अगली image जो internet and social media पे viral हो रही है जब इस graphic map को हम zoom out करते हैं तो हमें क्या दिखाई देता है इसमें sulfur dioxide जैसा ही emission चाइना के चौंक्वीन शहर में नजर आ रहा है चौंक्वीन में भी coronavirus का संक्रमन्ट अच्छा खासा है बताने का मतलब ये है कि जो जो शहर चाइना के coronavirus से जूंज रहे हैं वहाँ sulfur dioxide का emission काफी जादा है और sulfur dioxide का सीधा मतलब है कि वहाँ भारी मात्रा में कुछ न कुछ जलाया जा रहा है तो क्या हजारों की तादात में चाइना में इस ताइम शब जल रहे हैं? कुछ reports ने ये शक जाहिर किया है कि coronavirus से कई हजार लोग मारे जा चुके हैं और चाइना ये बात चुपा रहा है ये report बाद में जूटे निकले यानि की fake निकली इसी चुपन चुपाई के सिंसले में ये बात भी निकली की चाइना ने हजारों लाशों के सबूत को मिटाने के लिए इन्हें जला दिया है इस बात को सही प्रूफ करने के लिए एक satellite image का सहरा लिया जा रहा है इस satellite image का सच भी मैं आपको बताऊंगी वीडियो के end तक आपको पता लग जाएगा कि कैसे लोगों को गुमराह किया जा रहा है आपको ये सवाल होगा कि क्या चाइना में लाशों को बिलकुल नहीं जलाया जा रहा है तो मैं आपको बताती हूँ लाशों को तो जलाया जा रहा है एक फर्वरी को चाइना की नाशनल हेल्थ कमिशन ने शवो को जलाने की ओर्डर दिये थे बढ़ते संक्रमन की वज़े से ऐसा माना जा रहा है कि डेड बॉडी को दबाने से बहतर है कि उसको जलाया जाए शायद इसी लिए हिंदू परंपरा के हिसाब से शवो को जलाया जाता है एन एचसी शव को और उनके साथ का जो भी समान है उसको जलाने के लिए बहुत सीरियस है ओर्डर्स में ये भी है कि अगर मृतक के घर वाले अंतिन संसकार के लिए नहीं आते हैं या फिर आनाकानी करते हैं तो मेडिकल संस्थान के सिगनेचर लेकर शवो को फोरण जलाया जाए इस प्रोसेस में बहुत तेजी बढ़ती जा रही है और इस प्रोसेस के बहुत तेज चलने से काफी लोग इससे नाखुश भी है फ्यूनिल राइट्स ठंक से ना हो पानने की कारण कुछ एपिडेमियोलोजिस्ट यानि की महामारी को पढ़ने वालों को कहना है कि ये गैर जरूरी है लेकिन इस टाइम चाइना की सरकार किसी भी तरह का रिस्क लेने से बच रही है तो जो खबरे आ रही है कि चाइना में एक साथ हजारों की तदाद में लोगों को जलाया जा रहा है ऐसी किसी भी बात की पुष्टी नहीं हुई है लाशों को जलाया जा रहा है लेकिन हजारों की तदाद में नहीं अब जानते हैं कि वारल हो रही वुहान की एक सेटलाइट इमिज के पीछे का सच वुहान शहर इस ताइम क्वारंटाइम में हैं अंदर क्या हो रहा है बाहर वाला कोई नहीं जानता तो एक फोटो आई कहां से बहुतों को लग सकता है कि सच मुझ में सेटलाइट ने हजारों में जलते हुए शवों का फोटो लिया है लेकिन अब मैं बताती हूँ आपको कि इस फोटो की असलियत वास्तव में क्या है फुल फेक्ट नाम की एक वेबसाइट ने इस इमिज की जान्च करी अबल तो ये कोई सैटलाइट इमेज नहीं है जैसा कि अभी मैंने पहले बताया ये नक्ष्चों के उपर सल्फर डायोकसाइट का मातर एक मैप है विंडी नाम की एक वेबसाइट है जो वेदर फोरकास्ट करती है ये वहीं से लिये हुए स्क्रीन शॉट्स है विंडी डाट कॉम का ये डेटा रियल टाइंग नहीं बलकि फोरकास्ट है फोरकास्ट मतलब पुर्वानुमान पुराने डेटा को एनलाइज करके आगे क्या होने वाला है उसका अंदाजा लगा लेना जैसे वेदर फोरकास्टिंग होती है और विंडी डाट कॉम का ये फोरकास्ट डेटा खुद का भी नहीं है उन्होंने ये डेटा नासा के किसी जी ओएस फाइव मोडलिंग सिस्टम से लिया है अब देखते हैं कि नासा का इस पर क्या कहना है नासा का भी यही कहना है कि ये कोई रियल टाइम डेटा नहीं है ये फोरकास्ट है और फोरकास्ट किसी भी फ्यूचर की human activity का अंदाजा नहीं लगा सकते है तो शवों के जलने वाली बात बिल्कुल सही है लेकिन satellite वाली image वाला दावा बिल्कुल खोकला है मैं उमीद करती हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कुछ नई जानकारी मिली होगी क्या आप भी इस वीडियो को देखने से पहले इस यूमर पर बिलीफ करते थे अगर हां तो मुझे comment करके जरूर बताना अगर ऐसा कोई topic है जिस पे आप चाहते हैं कि मैं knowledge share करूं coronavirus को लेकर तो मुझे वो भी comment करके जरूर बताना वीडियो पसंद आई तो like जरूर करना मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में until then अपना और अपनों का ख्याल रखे उन्हें ठेड सारा प्यार करें share this video if you care for human life